Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चीज़ गार्लिक टोस्ट। रेस्टोरेंट में बहुत ही महंगे मिलने वाले इन चीज़ गार्लिक टोस्ट को आप घर पर बहुत ही आसानी से और कम समय में बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले गार्लिक बटर बनाएंगे, इसलिए हमने तीन टेबलस्पून salted butter लिया है। बटर को मेल्ट होने देंगे। तो बटर के मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। आप यहाँ पर लहसुन को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हाँ, या तो लहसुन को बारीक काट कर ऐड करें या तो कद्दूकस करके, लेकिन लहसुन का पेस्ट मत ऐड कीजिएगा। इस तरह से ऐड करेंगे तभी इसका टेस्ट आएगा। तो अब हम इसे बटर में एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा गार्लिक बटर बनकर तैयार हो गया है। तो एक से डेढ़ मिनट तक लहसुन को फ्राई कर देने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें एक चुटकी नमक ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर salted butter लिया है तो नमक हम यहाँ पर बहुत ही कम ऐड करेंगे, तो सिर्फ एक चुटकी नमक काफ़ी है। साथ ही में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। इसे मिला लेंगे और एक साइड में रख देंगे। अब ये जो प्रोसेस हम करेंगे इसे आप तवे पर भी कर सकते हैं या फिर इस तरह से पैन में कर लें। तो थोड़ा सा बटर हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है और बटर को हम पूरे पैन में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो हमने बटर को इस पर अच्छे से फैला दिया है और अब हम इस पर ब्रेड की स्लाइसेस रख देंगे और एक तरफ से हल्का गोल्डन होने तक इसे सेक लेंगे। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखेंगे कि जब भी हम चीज़ गार्लिक टोस्ट को तवे पर बनाएंगे तो शुरू से ही गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। तो 30 से 35 सेकंड तक हमने इसे लो फ्लेम पर एक तरफ से हल्का सुनहरा होने तक सेक लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे। अब हम जो भी प्रोसेस करेंगे वो गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही करेंगे, नहीं तो ब्रेड नीचे से जल जाएगी। तो ब्रेड को पलट कर हमने जिस तरफ से इसे सेका है उस पर हम ऐड कर देंगे हमारा बनाया हुआ गार्लिक बटर। तो इसे अच्छे से पूरी ब्रेड पर स्प्रेड कर देंगे। तो ये जो भी प्रोसेस है आप ब्रेड की स्लाइसेस को प्लेट में निकालने के बाद भी कर सकते हैं, या फिर अगर तवे पर कर रहे हैं तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए।
ब्रेड पर garlic बटर को अच्छे से स्प्रेड कर देने के बाद हम इस पर थोड़ा सा Oregano स्प्रिंकल कर देंगे। Oregano यहाँ पर बिल्कुल optional है, अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर दें। और ऐड करेंगे Chili flekes. आप यहाँ पर Chili flekes की जगह छोटी हरी मिर्च को बारीक काट कर भी ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे चीज़। तो हमने यहाँ पर Mozrellla cheese ली है। आप यहाँ पर processed cheese को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और हाँ, शुरुआत में हमने जो garlic बटर बनाया है वो पाँच Cheese Garlic Toast के लिए काफ़ी है। तो अब हमने सारी प्रिपरेशन कर ली है, क्योंकि अभी तक हमने गैस की फ्लेम को ऑफ रखा था। तो अब इसे फिर से ऑन कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे कवर करके तब तक पकाएंगे जब तक इसकी चीज़ जो है वो मेल्ट ना हो जाए। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर सिर्फ एक मिनट के लिए पकाया है। तो आप देख सकते हैं कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और हमारा जो Cheese Garlic Toast है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। और बाकी के Cheese Garlic Toast भी हम इसी तरह बनाएंगे। आपको हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।